Hello students, welcome back to another lecture of Matrices. तो Matrices में हमने इससे पहले काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, मेजॉरिटी ऑफ द concepts हमने कवर कर लिए हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो जल्दी से जल्दी जाइए, प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस लिस्टेड हैं, आप उनको देख के पूरा का पूरा चैप्टर बिल्कुल ज़ीरो से लेकर एडवांस तक की तैयारी आराम से कर सकते हो। बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी हमने उसमें किए हैं, तो उससे क्या होगा कि जो कॉन्सेप्ट्स हमने सीखा है उसका एप्लीकेशन भी आप उतनी ही अच्छी तरीके से सीख सकते हैं। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पे हम लोग पूरे के पूरे JEE की तैयारी बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर और बिल्कुल एंड तक करते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कर दीजिए, उससे मुझे भी पता चलता है कि बच्चे इन वीडियोस से उनका हेल्प हो रहा है, उनको पढ़ने में आसानी हो रही है। और अगर वीडियो में कुछ पसंद आए, कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ चीज़ें पूछनी हो आपको, तो आप कमेंट ज़रूर कर दीजिए, उसका मैं रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं Matrices में। आज जो हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे वो है system of equations and criteria for consistency. यहां पे हम जो, अ, system of equation की बात करेंगे वो होगा linear equation in three variable. ठीक है, तो यहां पे हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे linear equation in three variable. पहला मेथड जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो है Gauss Jordan method. ठीक है, आइए सीखते हैं ये मेथड क्या कहता है कि जैसे मान लीजिए आपके पास ये तीन इक्वेशंस दिए हुए हैं और ये मिलके एक system of equation बनाते हैं, system of equation linear equation in three variable. तो ये तीन इक्वेशन आपको दिए हुए हैं और इसको सॉल्व करके हमें क्या निकालना है, एक्स, वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। तो इसको हम लोग कोशिश करेंगे कि पहले मैट्रिक्स में कन्वर्ट करें और फिर वहां से हम इसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करें। ठीक है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं x plus y plus z, ये क्या कर लिया हमने, एक, अ, तीन रोज और एक कॉलम का मैट्रिक्स एक बना लिया। तो थ्री बाई, ठीक है, three rows into one column, three by one का मैट्रिक्स बनाया और इसको भी हमने थ्री बाई वन का मैट्रिक्स बनाया। तो ये दो मैट्रिक्स इक्वल होंगे तो हमें ये तीनों इक्वेशंस मिल जाएंगे, है ना। इसका फर्स्ट, अ, इसका फर्स्ट एलिमेंट इसके फर्स्ट एलिमेंट के बराबर होगा, इसका सेकंड एलिमेंट इसके सेकंड एलिमेंट के बराबर होगा, इसका थर्ड एलिमेंट इसके थर्ड एलिमेंट के बराबर होगा। ठीक है क्या। अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको हम एक ये मैट्रिक्स जिसको हम कोएफिशिएंट मैट्रिक्स कह, कह सकते हैं, ये अपना वेरिएबल मैट्रिक्स हुआ। तो आप अगर इसको अगर दो अलग-अलग मैट्रिक्स में ब्रेक करना चाहो, दो मैट्रिक्स के प्रोडक्ट में ब्रेक करना चाहो, तो वो इस तरीके से कर सकते हो। तो ये आपका कोएफिशिएंट मैट्रिक्स हो गया और ये आपका वेरिएबल वाला मैट्रिक्स हो गया। तो देखिए यहां से जो आपका फर्स्ट एलिमेंट अगर इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करके जो बनेगा वो one into x plus one into y plus one into z, यही वाला एलिमेंट बना। ठीक है क्या।
फिर one into x minus one into y plus one into z, ये सेकेंड एलिमेंट बन जाएगा। And two into x plus one into y minus one into z, ये थर्ड एलिमेंट बन जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ पे बड़ा सिंपल सा है, आपको एक कोएफिशिएंट मैट्रिक्स बनाना है। कोएफिशिएंट मैट्रिक्स यानी a matrix consisting of all the coefficients of x, y and z। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा कोएफिशिएंट मैट्रिक्स, सबके कोएफिशिएंट्स लिख देंगे x, y, z के। तो फर्स्ट इक्वेशन का कोएफिशिएंट हमारे पास आ गया one one one, सेकेंड इक्वेशन का आ गया one minus one and one, and third equation का आ गया आपके पास two one and minus one. तो ये हो गया अपना कोएफिशिएंट मैट्रिक्स। फिर वेरिएबल मैट्रिक्स, तो कौन से वेरिएबल है हमारे पास, x, y and z is equal to constant matrix. तो जो आर एच एस में हमारा कांस्टेंट वैल्यू दी हुई है वो यहाँ पे आ जाएगी सिक्स, टू और वन। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, अपना इक्वेशन लिख लेंगे। सपोज इस मैट्रिक्स को मैं ए बोलता हूं, इस मैट्रिक्स को मैं कैपिटल एक्स बोलता हूं और इस मैट्रिक्स को मैं बी बोलता हूं। ठीक है, तो हमारे पास एक मैट्रिक्स इक्वेशन आ जाएगा A X is equal to B. हमें निकालना क्या है, सॉल्व अगर हमें करना है इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को, तो यानी हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है, यानी यहाँ पे हमें ये वाला मैट्रिक्स निकालना है। ठीक है, यानी यहाँ पे ये जो कैपिटल एक्स हमने माना है इस मैट्रिक्स की वैल्यू निकालनी है। अब आपके पास अगर ये मैट्रिक्स इक्वेशन दिया हुआ है तो इसमें आप अगर लेफ्ट साइड से इस तरफ से, है ना, यहाँ पे आके ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है। तो ये बन जाएगा आपके पास A inverse into A X is equal to B, is equal to A inverse into B, sorry, है ना, ए इनवर्स इंटू बी। और यहाँ से ए इनवर्स इंटू ए तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स का अगर एक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स ही बन जाएगा। तो यहाँ से क्लियरली आपको एक्स की जो वैल्यू मिलती दिख रही है वो है ए इनवर्स इंटू बी। ठीक है क्या, इस तरीके से हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। आप चाहें तो ए इनवर्स को adjoint A upon determinant of A into B भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहीं से आपका जो वेरिएबल मैट्रिक्स आता है वो आपका हो जाता है adjoint of A into B upon determinant of A, या फिर आप इसको लिख सकते हैं x is equal to A inverse into B which represents the unique solution. ठीक है, अच्छा यहाँ पे कुछ कंडीशंस भी अब लगेंगे। क्या लगेगा कि सिंस यहाँ पे ए इनवर्स से आप मल्टीप्लाई करने के बाद ही एक्स की वैल्यू निकाल पा रहे हो, तो यानी एक्स की यूनिक वैल्यू तभी निकल सकती है जब ए इनवर्स एग्जिस्ट करे, यानी आप ए इनवर्स निकाल पाओ, यानी ए इन्वर्टिबल मैट्रिक्स होना चाहिए। और ए इन्वर्टिबल मैट्रिक्स तभी होता है जब डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या हो, नॉन जीरो हो। ठीक है क्या, तो यानी कहने का मतलब कि इस इक्वेशन का यूनिक सोल्यूशन तभी होगा, यूनिक सोल्यूशन तभी होगा जब ए क्या हो, इन्वर्टिबल हो, यानी कहने का मतलब डिटर्मिनेंट की ए, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या हो, नॉन जीरो हो। ठीक है, तो ये हम याद रखेंगे कि the system of equation has a unique solution if determinant of A is not equal to zero. ठीक है, ओके, कुछ पॉइंट्स यहां पे हम नोट करके लिख लेते हैं। सबसे पहला कि अगर आपके पास determinant of A is non zero then system is consistent having unique solution. देखो, कभी भी आपके पास linear equation in three variable का system of equation दिया हुआ है और उसका सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है, ठीक है, तो अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो ऐसे system of equation को हम लोग बोलते हैं कंसिस्टेंट, और अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है तो ऐसे system of equation को हम लोग बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। ठीक है, तो इसीलिए जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि अगर determinant of A is equal to zero है तो अभी अभी हमने देखा था कि सिस्टम का एक यूनिक सोल्यूशन होता है और वो यूनिक सोल्यूशन हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो अब जब सोल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है तो हम क्या कहेंगे कि सिस्टम इज कंसिस्टेंट। ठीक है, अगर आपके पास determinant of A non zero है और adjoint of A into B भी एक नॉन नल मैट्रिक्स है, यानी नल मैट्रिक्स नहीं है, तो हम कहेंगे कि system is consistent having unique non trivial solution. Non trivial solution के लिए सबसे पहले तो आपको ट्रिवियल सोल्यूशन समझना पड़ेगा। What is a trivial solution? देखो, ट्रिवियल सोल्यूशन होता है अगर आपके पास system of equation, जैसे इसी system of equation की बात करें तो यहाँ पे हमारा वेरिएबल एक्स वाई जेड है, ठीक है क्या, तो हमारा जो ट्रिवियल सोल्यूशन होगा ना वो basically x is equal to zero, y is equal to zero और z is equal to zero को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो ये हमारा ट्रिवियल सोल्यूशन होता है। तो यहां पे अगर हम कह रहे हैं कि अगर आपके पास determinant of A non zero है, adjoint of A into B एक नल मैट्रिक्स नहीं है, तो उस केस में सिस्टम का तो यूनिक सोल्यूशन, देखिए ये जो determinant of A non zero हुआ तो यहां से ये तो इंश्योर हो गया कि सिस्टम का यूनिक सोल्यूशन होगा। अब वो यूनिक सोल्यूशन 0 0 0 भी हो सकता था, या फिर ये नॉन जीरो सोल्यूशन भी हो सकता था, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन भी हो सकता था। नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन तभी होगा जब आपके पास adjoint of A into B एक नल मैट्रिक्स नहीं आए। ठीक है, अगर ये एक नल मैट्रिक्स आ जाता है तो उस केस में आपके पास जो सोल्यूशन होगा वो ट्रिवियल सोल्यूशन होगा, यानी तीनों वेरिएबल की वैल्यू क्या आ जाएगी, 0 0 एंड 0। अगर determinant of A is equal to zero हुआ तो फिर हमें देखना पड़ेगा कि क्या सीन है। इतना तो क्लियर है कि यूनिक सोल्यूशन नहीं होगा, ठीक है। यूनिक सोल्यूशन होने के चांसेस यहाँ खत्म हो जाते हैं जैसे ही determinant of A is equal to zero होता है। लेकिन system of equation कंसिस्टेंट होगा या इनकंसिस्टेंट होगा, उसके लिए हमें आगे इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, ठीक है। आगे इन्वेस्टिगेट करने के लिए हम सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि हमारा जो सोल्यूशन आता है वो आता क्या है। तो हमारा जो सोल्यूशन आता था x is equal to, ये आता था adjoint of A into B, है ना, adjoint of A into B upon determinant of A, ठीक है। अब हमने ये बात कही कि भाई अगर determinant of A non zero होगा तो आपके पास system of equation का यूनिक सोल्यूशन आएगा। अब ये यूनिक सोल्यूशन दो तरीके के हो सकते हैं। एक, एक यूनिक सोल्यूशन हो सकता है ट्रिवियल, ठीक है क्या, एक यूनिक सोल्यूशन हो सकता है ट्रिवियल, दूसरा यूनिक सोल्यूशन हो सकता है नॉन ट्रिवियल, ठीक है। आइए हम इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ से दो केस, यहाँ से पहला तो हमारा केस बनता है कि if, if determinant of A is non zero. अब यहाँ से हमारे पास दो केस बनता है। पहला केस बनता है कि अगर हमारे पास adjoint of A into B अगर एक नल मैट्रिक्स हो जाए तो ये हमें रिजल्ट देगा ट्रिवियल सॉल्यूशन। यहाँ से हमें क्या मिलेगा, ट्रिवियल सॉल्यूशन। लेकिन अगर हमारे पास adjoint of A into B एक नल मैट्रिक्स नहीं होता है तो फिर यहाँ से जो रिजल्ट आता है हमारा वो आता है नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन। लेकिन इन एनी केस यहाँ पे हमेशा जो एग्जिस्ट करेगा सॉल्यूशन, वो सॉल्यूशन हमेशा हमारा यूनिक सॉल्यूशन होगा, ठीक है। यहाँ पे सॉल्यूशन हमेशा क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो ये बात हमारी क्लियर हो गई कि जब हमारा determinant of A non zero होगा तो क्या-क्या हो सकता है। लेकिन अगर हमारे पास determinant of A is equal to zero हुआ तो उस केस में क्या होगा, उस केस में भी दो सिनेरियोज बन सकते हैं। पहला सिनेरियो ये है कि adjoint of A into B अगर नल मैट्रिक्स हो जाए, ठीक है, तो इस केस में हमारे पास इनफाइनाइट सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है। यानी यहाँ पे इनफाइनाइट सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है, यानी सोल्यूशन तो एग्जिस्ट करता ही है। तो इस केस में हमारा सिस्टम क्या हो जाता है, system of equation is consistent.
क्योंकि सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है ना इसमें, भले ही इनफाइनाइट सोल्यूशन एग्जिस्ट करता हो, तो system of equation यहाँ पे क्या हो जाता है, कंसिस्टेंट। लेकिन वहीं अगर adjoint of A into B अगर नॉन जीरो हो जाए, यानी कहने का मतलब नल मैट्रिक्स नहीं हो, तो इस केस में फिर आपका कोई भी सोल्यूशन नहीं एग्जिस्ट करता है और आपका system of equation क्या हो जाता है, इनकंसिस्टेंट। बड़ा सिंपल सा है इसको समझना भी, क्योंकि अगर ये मान लीजिए नॉन नल मैट्रिक्स है, तो नॉन नल मैट्रिक्स में आपके पास जो एलिमेंट्स होंगे, इस, इस, इस रिजल्टेंट मैट्रिक्स के जो एलिमेंट्स होंगे उसमें कोई नॉन जीरो एलिमेंट भी होगा। तो जब आप x के साथ उसको कंपेयर करिएगा तो non zero element upon zero आ जाएगा, तो non zero upon zero is not defined. तो non zero upon zero is not defined, that is why we say that कि आपके पास system of equation जो होगा इनकंसिस्टेंट रहेगा। ठीक है, तो अगर इन, इन सारी बातों को अगर हम समराइज करना चाहें, ठीक है, इन सारी बातों को अगर हम समराइज करना चाहें तो आइए इसको सबसे पहले समराइज कर लेते हैं। समराइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक पेज ऐड कर लेते हैं। ठीक है, तो समरी हो गया हमारे पास कि हमारा जो सोल्यूशन आया था x, ये सोल्यूशन आया था adjoint of A into B upon determinant of A. ठीक है, अब ये सोल्यूशन के करस्पॉन्डिंग हमारे पास दो केस निकल के आया। क्या केस निकल के आया? पहला केस निकल के आया कि जब हमारे पास determinant of A non zero होगा, तो जब determinant of A non zero होगा तो यहां से भी हमारे पास दो केस निकल के आया। पहला केस निकल के आया कि अगर determinant of A non zero हुआ तो ये तो इंश्योर कर दिया कि आपके पास यूनिक सोल्यूशन होगा। ठीक है, यहां पे हमेशा ये बात इंश्योर हो जाती है कि आपका जो सोल्यूशन होगा वो यूनिक सोल्यूशन होगा। लेकिन ये यूनिक सोल्यूशन किस तरीके से होगा, तो आपके पास हो सकता है ट्रिवियल सोल्यूशन, ट्रिवियल सोल्यूशन यानी कहने का मतलब that is X Y Z, ये किसके बराबर आ जाए, जीरो जीरो और जीरो के बराबर। If, if adjoint of A into B is a null matrix, ये क्या है, वो नल मैट्रिक्स हो, तो इस केस में आपके पास हो जाता है ट्रिवियल सॉल्यूशन। इसका हो सकता है नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन, Non trivial solution if adjoint of A into B is not a null matrix, is not a null matrix, ठीक है। फिर अगला सिनेरियो बन सकता है आपका कि अगर आपका डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो आ जाए। अब अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो आ जाएगा तो भी यहां से दो सिचुएशंस निकल के आती हैं। क्या निकल के आता है? सबसे पहला सिचुएशन ये निकल के आता है कि अगर आपके पास if adjoint of A into B is a null matrix, ठीक है, अगर ये आपके पास नल मैट्रिक्स है तो इसका मतलब ये होगा आपके पास कि system of equation has infinite solution, system of equation has infinite solution, ठीक है, और ये and is consistent, and is consistent, क्योंकि सोल्यूशन एग्जिस्ट करेगा तो इक्वेशन, सिस्टम ऑफ इक्वेशन हमारा क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा। दूसरा सिनेरियो कि if adjoint of A into B is not a null matrix, ठीक है, तो इस केस में आपके पास नो सॉल्यूशन हो जाएगा, no solution and system of equation is inconsistent, क्योंकि यहां पे आपके पास कोई भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। ठीक है क्या? अब आपको थोड़ा सा यहां पे यह समझने की जरूरत है कि ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन का मतलब क्या हो रहा है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन का मतलब ये हो रहा है कि आपके पास more than one triplet of X Y Z होंगे जो आपके सिस्टम ऑफ इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। यानी हो सकता है कि आपके पास एक सोल्यूशन zero comma zero comma zero आए, एक solution one comma one comma one आए, एक solution two comma two comma two आए, एंड सो ऑन। तो ऐसे आपके पास इनफाइनाइट ट्रिपलेट्स बनेंगे एक्स वाई जेड की वैल्यूज के, जो उस इक्वेशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। ठीक है ना? तो इसका मतलब होता है आपके पास इनफाइनाइट सोल्यूशन। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारी समरी Gauss Jordan method की। तो आइए इसका एप्लीकेशन करके हम एक सवाल करते हैं। क्वेश्चन में हमारे पास एक system of equation दिया हुआ है इन थ्री वेरिएबल। ये पहला इक्वेशन हो गया, ये दूसरा इक्वेशन हो गया और ये तीसरा इक्वेशन हो गया। Gauss Jordan method से हमें बनाना है तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, अपना इक्वेशन मैट्रिक्स के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कोएफिशिएंट्स का मैट्रिक्स बना लेते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन के कोएफिशिएंट हैं आप, आपके पास one, two and three. Second equation का है two, four and five, and third equation का है three, five and six, three, five and six. ठीक है, वेरिएबल मैट्रिक्स हमारा हो गया एक्स, वाई एंड जेड, और कॉन्स्टेंट्स वाला मैट्रिक्स हमारा है two, three and four, two, three and four. कुछ भी करने से पहले सबसे पहले हम एक बार देख लेते हैं कि कहीं डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो तो नहीं है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू फटाफट निकाल लेते हैं। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आया आपका one into twenty four minus twenty five, that is minus one, minus two into ये आ जाएगा आपके पास minus twelve, sorry plus twelve minus fifteen, तो minus three and plus three times ये बन जाएगा टेन माइनस ट्वेल्व यानी माइनस टू। तो ये वैल्यू आपकी आ गई minus one plus six minus six, that is minus one, which is clearly not equal to zero. तो इतना तो क्लियर है कि system of equation का जो सोल्यूशन होगा वो एक यूनिक सोल्यूशन होगा। ठीक है, तो आइए अब निकालते हैं कि यूनिक सोल्यूशन होगा क्या। तो हमने क्लियरली देखा था कि हमारा जो यूनिक सोल्यूशन होता है वो होता है एडजॉइंट ऑफ ए, है ना, into B upon determinant of A, है ना। एडजॉइंट ए कैसे निकालते हैं, तो सबसे पहले हमें एडजॉइंट ए निकालना पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले एडजॉइंट ए निकालते हैं। एडजॉइंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कोफैक्टर के मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले लेते हैं। तो वन का कोफैक्टर क्या हो जाएगा, चौबीस माइनस पच्चीस माइनस वन, पॉजिटिव पोजीशन था तो माइनस वन। टू का कोफैक्टर होगा, टू का माइनर पहले निकाल लेते हैं, तो माइनर हो जाएगा, नेगेटिव पोजीशन है टू, क्योंकि वन कॉमा टू पोजीशन है ना, ए वन टू है, ठीक है, तो नेगेटिव पोजीशन है तो ये बारह माइनस पंद्रह माइनस तीन हुआ, नेगेटिव पोजीशन था तो ये थ्री हो जाएगा। फिर इसका आ जाएगा आपका दस माइनस बारह माइनस दो, तो माइनस दो, ठीक है। इसका हो गया आपके पास बारह माइनस पंद्रह, टू कॉमा वन है, नेगेटिव पोजीशन है, बारह माइनस पंद्रह, ठीक है, तो ये माइनस थ्री आता है, नेगेटिव पोजीशन है तो थ्री हो गया। फिर इसका अगर हम देखेंगे तो छः माइनस नौ तो माइनस थ्री हो जाएगा। फिर इसका अगर हम देखेंगे तो पाँच माइनस छः तो ये आपका आ गया one. Five minus six minus one होता है, नेगेटिव पोजीशन है, टू कॉमा थ्री है तो वन हो गया। फिर इसका अगर हम देखें तो ये पॉजिटिव पोजीशन है, दस माइनस बारह तो माइनस टू, ठीक है, इसका देखें तो five minus six minus one, तो ये बन जाएगा वन। इसका अगर हम देखें तो ये बन जाएगा four minus four that is zero. ठीक है, तो ये आपका आ गया एडजॉइंट ऑफ ए। फिर हमें निकालना है adjoint of A into B, है ना। तो ये बन जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए लिख लेते हैं minus one three minus two, three minus three one, minus two one and zero. इसमें करना है हमें बी से मल्टीप्लाई, तो बी हमारा मैट्रिक्स था two comma three comma four, two मतलब टू थ्री एंड फोर, है ना। इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, तो minus two plus nine minus eight, minus two plus nine तो प्लस सेवन हो गया, एंड माइनस एट तो माइनस वन। ठीक है, फिर यहाँ से हो गया आपके पास सिक्स माइनस नाइन तो माइनस थ्री प्लस फोर तो ये हो जाएगा वन। फिर हो जाएगा माइनस फोर प्लस थ्री तो माइनस वन, तो यहाँ पे भी आ गया माइनस वन। ठीक है, तो ये आ गया आपका एडजॉइंट ए इंटू बी। तो देयरफॉर आपके पास x की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी one upon determinant of A, determinant of A minus one आया था, और adjoint of A into B तो ये minus one one and minus one. तो माइनस वन अंदर ले जाके मल्टीप्लाई कर देते हैं हर एलिमेंट से, तो x की जो वैल्यू आ गई, और ये x खुद था x y z है ना, इसकी वैल्यू आ जाएगी one minus one and one. तो यानी यहाँ से हमारे पास जो सोल्यूशन आएगा वो x is equal to one, y is equal to minus one and z is equal to one. देखते हैं एक बार कि ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। ठीक है, अगर हम x की वैल्यू वन, y की वैल्यू माइनस वन और z is equal to one रखते हैं तो ये हो जाएगा वन माइनस टू, ये हो गया minus one and plus three, two satisfy कर रहा है। यहाँ पे x की value one two minus four minus two हो जाएगा, प्लस फाइव थ्री, ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। Three minus five is minus two plus six four satisfy कर रहा है। तो ये हमारा जो सोल्यूशन आया ये बिल्कुल सही सोल्यूशन आया। तो this will be our answer. तो ये तरीका होता है Gauss Jordan method of solving a linear equation in three variable, a system of linear equation in three variable. और इस केस में क्लियरली हम देख रहे हैं कि सिस्टम हमारा कंसिस्टेंट है, यूनिक सोल्यूशन है। यूनिक सोल्यूशन कहने का मतलब कि x, y, z का सिर्फ एक एक वैल्यू ही इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, एक के अलावा नहीं। तो अगर x की वैल्यू वन आ गई तो अब x की दूसरी कोई वैल्यू नहीं हो सकती, y की वैल्यू माइनस वन आ गई तो y की दूसरी कोई वैल्यू नहीं हो सकती, z की वैल्यू वन आ गई तो z की दूसरी कोई वैल्यू इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करेगी। So this is what is meant by unique solution. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बहुत इंटरेस्टिंग मेथड देखते हैं, Gauss elimination method. Gauss elimination method के लिए आपको सबसे पहले जानना पड़ेगा एलिमेंट्री रो ऑपरेशन, ठीक है, कि ये एलिमेंट्री रो ऑपरेशन क्या होता है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि एलिमेंट्री रो ऑपरेशन जो हम मैट्रिक्स पे परफॉर्म कर सकते हैं, जिसके बाद वैल्यूज चेंज नहीं होती, वो तो सबसे पहला तीन बेसिक ऑपरेशंस होते हैं। पहला ऑपरेशन होता है कि इंटरचेंजिंग टू रोज, ठीक है, हम क्या करते हैं, दो रोज को इंटरचेंज कर सकते हैं, multiplying any row by a non zero scalar and subtracting elements of any row by equi multiples of corresponding elements of another row, ठीक है। कहने का मतलब मैं आपको समझाता हूं। तो इसको ना हम एक काम करते हैं, ये तीनों एलिमेंट्री, पहले एलिमेंट्री ऑपरेशन समझ लेते हैं। एक एलिमेंट्री ऑपरेशन होता है इंटरचेंजिंग टू रोज, याद रहेगा। एक एलिमेंट्री ऑपरेशन हुआ कि इंटरचेंजिंग टू रोज, दूसरा हुआ कि multiplying any row by a non zero scalar, किसी भी रो को किसी नॉन जीरो स्केलर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फिर subtracting elements of any row by equi multiples of corresponding elements of other row, यानी किसी एक रो में आप किसी स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए और उसको दूसरे किसी रो से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो ये आपका तीसरा ऑपरेशन हुआ, ठीक है। दो रोज को इंटरचेंज करना पहला ऑपरेशन, किसी भी रो में किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करना ये दूसरा ऑपरेशन, किसी एक रो में किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करके किसी दूसरे रो से सब्ट्रैक्ट करना ये तीसरा ऑपरेशन। तो ये बेसिकली आपके तीन एलिमेंट्री रो ऑपरेशंस होते हैं। इनको परफॉर्म कैसे करते हैं सोल्यूशन निकालने के लिए वो समझते हैं। तो इसको हम क्वेश्चन से समझेंगे। तो यहाँ पे हमें एक system of equation दिया हुआ है, x plus y plus z is equal to four, three x plus two y minus two z is equal to one and five x plus y minus z is equal to four, ठीक है। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं Gauss elimination से और वहीं से सीखेंगे कि एग्जैक्टली हम इसमें प्रोसेस क्या यूज कर रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अपना वो काम तो कर लेते हैं, मैट्रिक्स इक्वेशन बना लेते हैं। तो ये हमारा कोएफिशिएंट मैट्रिक्स हो गया, यहाँ पे है वन वन वन, यहाँ आपका पा, आपके पास है थ्री टू माइनस टू और ये है आपके पास five one and minus one, ठीक है। फिर आपका ये वेरिएबल वाला मैट्रिक्स है एक्स वाई जेड, ठीक है, और इज इक्वल टू ये आपका कांस्टेंट वाला मैट्रिक्स हो गया फोर वन एंड फोर, ठीक है। अब देखिए प्रोसेस क्या है यहाँ पे, पहले तो इसके पीछे का फंडामेंटल्स क्या है वो समझाता हूं मैं आपको।
देखिए रो ऑपरेशन से हमें क्या करना है, इस मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है। इस मैट्रिक्स को क्या करना है, तो जो absolute essential and the steps to be followed है वो ये है कि आपके पास A X is equal to B जो इक्वेशन आया है उसमें हम लोग करेंगे क्या, यूज एलिमेंट्री रो ऑपरेशंस, ठीक है, row operations to convert A into, into an identity matrix, ठीक है, एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स। जैसे ही ए आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और जो जो हम एलिमेंट्री ऑपरेशन ए पे करेंगे सेम वो एलिमेंट्री ऑपरेशन हम लोग बी पे भी करेंगे, है ना। Replicate all the elementary operations, all the elementary operations conducted on A also on B. हम B पे भी वो सारे ऑपरेशंस कंडक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे ही A आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट होता है, जैसे ही A आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट होता है तो identity matrix into this matrix will become this matrix only, है ना, यही मैट्रिक्स आपके पास बचेगा। तो जैसे ही A आइडेंटिटी मैट्रिक्स में बच-, बन-, अ, कन्वर्ट होगा वैसे ही आपको इस इक्वेशन का सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो once A is converted into identity matrix you will have your solution. Once A gets converted into identity matrix I, we will have our solution. We will have our solution. ठीक है क्या? ये हमारे पास फंडामेंटल है जो हम बेसिकली इस पूरे, अ, यू नो प्रोसेस में फॉलो करेंगे। लेकिन ये भी हमारे लिए कुछ ज़्यादा ही स्टेप्स हो गए, क्योंकि आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करने के लिए काफ़ी सारे स्टेप्स करने पड़ेंगे। तो इसको भी हम थोड़ा सा रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, इसको भी हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं। तो इसका मैं बना रहा हूं एक मॉडिफाइड वर्जन, ठीक है, मॉडिफाइड वर्जन और मॉडिफाइड वर्जन क्या कहता है, ठीक है, आपको इसको कन्वर्ट करना है। वैसे तो उस मैट्रिक्स में जो हम कन्वर्ट करते हैं उसको हम एक स्पेशल नाम देते हैं, लेकिन फिर भी हम नाम से नहीं, हम प्रोसेस पे ज्यादा ध्यान देंगे। तो मॉडिफाइड वर्जन ये कहता है कि आपको ए को आइडेंटिटी मैट्रिक्स तक लेके नहीं जाना है, ए को सिर्फ आप क्या करिए, एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाइए, ठीक है। Reduce A, A to an upper triangular matrix, ठीक है। यानी इस बार आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स तक लेके नहीं जाना है, बस ए को एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स तक रिड्यूस कर देना है। फिर जब ए अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में रिड्यूस हो जाए तो then expand and solve, then expand and solve. अब ये reduce A to upper triangular matrix कैसे करेंगे, यूजिंग रो ऑपरेशंस। और जैसे हमने इस वाले पॉइंट में लिखा था कि जो जो रो ऑपरेशन हम लोग ए पे करेंगे वो सारे रो ऑपरेशन हम लोग बी पे भी रेप्लिकेट करेंगे, ठीक है। अब हमारे पास स्टेप्स क्या रहेंगे, ये तो हमने पीछे का जो वर्किंग आइडियोलॉजी है ये तो समझ लिया। स्टेप्स टू बी फॉलोड क्या होगा, तो बड़ा सिंपल सा स्टेप्स है, ठीक है। सबसे पहला स्टेप, एकदम आपको आँख बंद करके स्टेप फॉलो करना है, अपने आप आपका सोल्यूशन आ जाएगा। सबसे पहला स्टेप है कि आपका जो पहला एलिमेंट है ए वन वन, ठीक है, ए वन वन को आपको सबसे पहले वन बनाना है, ठीक है। तो दो तरीके हैं, या तो अगर पहले ही किसी एक्स का कोएफिशिएंट आपको वन दिख रहा है तो वो वाला इक्वेशन पहला इक्वेशन कर दो। नहीं समझ में आया? अगर मान लीजिए इस एक्सप्रेशन में ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन होता, ये हमारा सेकंड इक्वेशन होता, ये हमारा थर्ड इक्वेशन होता, तो हमें क्लियरली दिख रहा है कि थर्ड इक्वेशन में एक्स का कोएफिशिएंट वन है, तो मैं इसको थर्ड इक्वेशन क्यों, इसको फर्स्ट इक्वेशन मानूँगा, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन मानने से हमारे पास बेनिफिट क्या हो गया कि ए वन वन हमारा वन हो गया, ठीक है। तो हम ये करेंगे कि फर्स्ट स्टेप में make A one one equal to one, ठीक है। ए वन वन को हमने सबसे पहले वन बना लिया। फिर हम क्या कर, हमें क्या करना है, जैसे ही ये वन बन गया, अब इन दोनों को हमें जीरो करना है, ठीक है। इन दोनों को हमें क्या करना है, जीरो करना है। तो प्रोसेस बड़ा सिंपल है। अब अगर ये वन हो गया तो ए टू वन से इसमें मल्टी, इस पूरे रो में मल्टीप्लाई करके इसको माइनस कर देंगे, यानी हम जो रो ऑपरेशन करेंगे, ठीक है, row operation, conduct a row operation ऐसे लिख देते हैं, या carry out this row operation. Carry out, क्या रो ऑपरेशन करना है हमें कि आर टू को, रो टू को हमें रिप्लेस करना है कैसे, row two minus A two one times row one, ठीक है, एंड आर थ्री को भी हमें रिप्लेस करना है कैसे, R three minus A three one times R one. जैसे ही हम ये रो ऑपरेशन करेंगे ये दोनों टर्म्स हमारे क्या हो जाएँगे, जीरो हो जाएँगे, ठीक है। क्या ये दोनों टर्म्स हमारे क्या हो जाएँगे, जीरो हो जाएँगे। अब अगर ये ऑपरेशन हो गया तो इसके बाद तीसरा स्टेप ये है कि make A two two is equal to one, क्योंकि अब ये हमारे पास वन आ चुका है, ये जीरो हो चुका है, ये जीरो हो चुका है, तो इसके बाद हम इसको जीरो बनाएँगे, ठीक है, इसको जीरो बनाएँगे, सॉरी जीरो नहीं वन बनाएँगे, इसको वन बनाएँगे। तो make A two two is equal to one. अब अगर ये वन बन गया तो चौथा स्टेप बड़ा सिंपल सा है कि now carry out this, this row operation. क्या है, तो आर थ्री को रिप्लेस करना है आपको आर थ्री माइनस ये वाला जो बचेगा आफ्टर दीज टू ऑपरेशंस, इन दो ऑपरेशन के बाद ये जो वैल्यू आपकी बन रही है, तो ये ए थ्री टू है, तो ए थ्री टू से आप are to में मल्टीप्लाई करके आर थ्री से माइनस कर देंगे, यानी हम ये ऑपरेशन करेंगे कि R three minus A three two times R two, ठीक है। बस इतना ही आपको करना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बस इतना ही करना है आपको और आपका आंसर आ जाएगा। आइए अब सॉल्व करके देखते हैं और ये स्टेप्स को फॉलो करके देखते हैं। तो हमारे पास ये इक्वेशन बना था, एक काम करते हैं इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और यहां पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है, ये पेस्ट हो गया। आइए अब हम अपना रो ऑपरेशन करना शुरू करते हैं। तो हमें क्या करना है, यहां पे are to को रिप्लेस करना है R two minus three times of R one, और आर थ्री को रिप्लेस करना है R three minus five times of R one, क्योंकि ये इससे मल्टीप्लाई करना था आर वन को और इससे मल्टीप्लाई करना था आर वन को, ठीक है। तो अब इस ऑपरेशन के बाद हमारा रिजल्टेंट क्या बना, ध्यान से देखिए। फर्स्ट रो को हमने टच नहीं किया है, तो वन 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 ये फर्स्ट रो ऐसा ही रह जाएगा। सेकेंड रो को बनाने के लिए हमने क्या किया है, इसमें हमने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, फर्स्ट रो में थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया और R two minus three times of R one कर रहे हैं। तो थ्री माइनस थ्री ये जीरो हो गया, टू माइनस थ्री ये माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, माइनस टू माइनस थ्री आपके पास माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। फिर ये फाइव माइनस फाइव जीरो हो गया, one minus five minus four हो जाएगा and minus one minus five is minus six, ठीक है। ये पहला स्टेप हो गया। तो देखिए हमारे पास दो जीरोस इंट्रोड्यूस हो गए। सेम ऑपरेशन मुझे इस पे भी करना है, तो इसमें this minus three times of this करना है। फर्स्ट रो हमने टच नहीं किया था तो वो ऐसे ही रहेगा। सेकेंड रो में R two minus three times of R one था तो one minus three into four तो माइनस इलेवन हो जाएगा। Similarly four minus five into four तो माइनस सिक्सटीन हो जाएगा। सेम ऑपरेशन जो आपने ए पे किया था सेम वही ऑपरेशन आपको बी पे भी करना है, ठीक है। ऑलराइट, अब हमें क्या करना था, नेक्स्ट हमें इसको वन बनाना है। तो हम अब वापस से एक ऑपरेशन कर रहे हैं कि are to को रिप्लेस कर रहे हैं R two into minus one से, ठीक है। प्रोसेस पूरा फॉलो करेंगे, अननेसेसरी हम उसमें कुछ काम नहीं करेंगे। वैसे अब मुझे इसको जीरो, एक्चुअली अल्टीमेटली तो मुझे इसको जीरो बनाना है, तो मैं चाहूं तो ये स्टेप को अवॉइड कर सकता हूं। चलिए कर ही लेते हैं अवॉइड, ठीक है, क्योंकि ये वन है तो बहुत आसानी से जीरो बन सकता है। तो बेसिक हमें फंडामेंटल क्लियर होना चाहिए कि मुझे इसको जीरो बनाना है। तो इसको जीरो बनाने के लिए मैं सीधे सीधे अगर ये रो ऑपरेशन इस तरीके से लिखूं कि आर थ्री को मैं रिप्लेस कर रहा हूं R three minus four into R two से, देखिए तो आपका ये जीरो हो जाएगा। तो यहां से ऑपरेशन के बाद जो आपके पास डिटर्मिनेंट बना, सॉरी मैट्रिक्स बना, वो ये तो वन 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 ही रहा, ये जीरो माइनस वन और माइनस फाइव रहा। अब यहां पे देखिए this minus four into minus one, ठीक है, तो ये जीरो बन जाएगा, तो यहां जीरो और यहां जीरो। फिर minus six minus four into five, तो माइनस सिक्स प्लस ट्वेंटी तो फोर्टीन हो गया, ठीक है। और ये वैल्यू आ गई आपकी एक्स वाई जेड ही रही। सेम ऑपरेशन हमें इस पे भी करना है, तो फर्स्ट और सेकंड रो को तो हमने टच नहीं किया था, तो फोर और माइनस इलेवन तो वैसा ही रह गया। यहां पे हमने क्या करना है, इसमें minus sixteen minus four into minus eleven, तो minus sixteen plus forty four हो जाएगा, तो minus sixteen plus forty four is twenty eight, ठीक है, ये बन गया।
बस इतना ही करना था हमें। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे कि इसको एक्सपैंड कर देंगे। तो एक्सपैंड करिएगा तो देखिए आपके पास तीन इक्वेशन क्या क्या बनेगा। इसको एक्सपैंड करिएगा तो one into x plus one into y plus one into z, तो ये बन जाएगा x plus y plus z is equal to four. फिर दूसरा zero into x plus minus one into y minus five into z, तो minus y minus five z ये इज इक्वल टू क्या आ गया, माइनस इलेवन। और तीसरा इक्वेशन देखिए बना zero into x plus zero into y plus fourteen into z, तो fourteen into z is equal to twenty four, twenty eight. अब यहां से आपके पास सबसे पहले z की वैल्यू आ जाएगी टू, ये z की वैल्यू आप यहां पे रखिएगा तो y की वैल्यू आ जाएगी वन, है ना, और ये y और z की वैल्यू यहां पे रखिएगा तो यहां से x की वैल्यू आ जाएगी वन। तो देयरफॉर जो आपका सोल्यूशन आया वो x is equal to one, y is equal to one and z is equal to two आ जाएगा, and this is your answer. ठीक है, तो ये ऑपरेशंस, रो ऑपरेशंस करके हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, A को अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में रिड्यूस कर लेते हैं। जैसे ही अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में रिड्यूस होगा, इक्वेशन को वापस से एक्सपैंड करके और हम देखेंगे कि आसानी से हमारा सोल्यूशन आ जाता है। ठीक है, तो ये वाला मेथड जो है ये रिलेटिवली ज्यादा आसान है एज कंपेयर्ड टू ये वाला मेथड जो हमने पढ़ा था। क्यों? क्योंकि उसका रीजन है, कई बार हमें एडजॉइंट ए निकालने में परेशानी हो सकती है, वहां पे मिस्टेक के चांसेस ज्यादा हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास नौ एलिमेंट हैं, नौ एलिमेंट के करस्पॉन्डिंग कोफैक्टर्स निकालने हैं, तो किसी ना किसी एक एलिमेंट में प्लस माइनस में अगर कहीं कोई मिस्टेक हो गया तो पूरा का पूरा आंसर आपका और पूरा चौटपट हो सकता है और पूरे, पूरी की पूरी मेहनत पे पानी फिर सकता है। ठीक है, यहां पे इसके चांसेस बड़े कम होते हैं, यहां पे मिस्टेक के चांसेस बड़े कम होते हैं, क्योंकि यहां पे नॉर्मल जो मल्टीप्लिकेशन और एडिशन सब्ट्रैक्शन वाली जो ऑपरेशंस हैं ये बड़े कम यूज होते हैं और हमारी मिस्टेक ज्यादातर इन्हीं ऑपरेशंस में होती है। ठीक है, तो ये बड़ा फुल, फुल प्रूफ मेथड है, मतलब इसमें मिस्टेक के चांसेस बड़े कम होते हैं, and that is why we should prefer this method to find the actual solutions. ठीक है, चलिए, इनफैक्ट यही एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का मेथड यूज करके हम इनवर्स भी निकाल सकते हैं किसी भी मैट्रिक्स का। मैं आपको सबसे पहले फंडामेंटल सिखाता हूं कि एग्जैक्टली हम लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमारे पास ये है अपना मैट्रिक्स ए, ठीक है क्या, मैट्रिक्स ए है, इसको अगर हम ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, आई, ठीक है। तो हम सबसे पहले ये इक्वेशन लिख लेंगे। अब आइडिया बड़ा सिंपल है, ए पे हम रो ऑपरेशंस कुछ इस तरीके से करेंगे such that A identity matrix में कन्वर्ट हो जाए, और सेम रो ऑपरेशंस हम लोग आई पे भी कंडक्ट करेंगे, ठीक है। जो रो ऑपरेशन हमने ए पे कंडक्ट किया था सेम वो रो ऑपरेशन हम लोग आई पे कंडक्ट करेंगे। तो जब ये ए आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनेगा, ये आई जो होगा वो आपका इनवर्स बन जाएगा, क्योंकि जब ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया तो identity matrix into A inverse will be A inverse, ठीक है। तो इधर आपका ए इनवर्स ही रह गया और इधर जो नया मैट्रिक्स बनेगा आपका वही आपका ए इनवर्स के बराबर हो जाएगा। तो समझाता हूं मैं किस तरीके से, एक एग्जाम्पल करके हम लोग इसको सीख लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे आपके पास ए जो मैट्रिक्स दिया हुआ है, ठीक है, ये है आपका वन टू माइनस टू, ठीक है, minus one three zero zero minus two and one. देखिए ये आपके जेई के सिलेबस में ऐसा कोई बहुत ज्यादा इसकी इंपॉर्टेंस है नहीं, है ना, लेकिन फिर भी हमें एक आइडिया होना चाहिए कि ये होता कैसे है, ठीक है क्या। Into A inverse is equal to identity matrix, तो हमारे पास one zero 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 one zero and zero zero one हो जाएगा, ठीक है क्या। अब यहां पे रो ऑपरेशन करेंगे कैसे, तो बड़ा सिंपल सा है, जो हमने रो ऑपरेशन के स्टेप्स यहां पे देखे हैं ना, बस उसी तरीके से करना है, सिंपल है। इसमें करना यह है कि आपको इसको सबसे पहले वन बनाना है, क्योंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट करने के लिए ये एलिमेंट तो आपका वन होना चाहिए, तो आपको ये वाला स्टेप करना पड़ेगा। फिर आपको ये वाला स्टेप भी करना पड़ेगा क्योंकि इन दोनों को जीरो बनाना है आपको। फिर आपको ये वाला स्टेप भी करना पड़ेगा क्योंकि ये एलिमेंट आपका वन होना चाहिए आइडेंटिटी मैट्रिक्स में, ठीक है, तो ये वाला स्टेप भी आपको करना पड़ेगा। फिर आपको इसको भी जीरो बनाना है तो ये वाला स्टेप भी करना पड़ेगा, लेकिन इसके साथ कुछ और भी स्टेप्स करने पड़ेंगे। तो एक काम करते हैं, इस सबको कॉपी करके मैं वहां पे लिखता हूं और इसमें जो एडिशनल स्टेप्स हमें जिसकी रिक्वायरमेंट है वो भी हम वहां पे कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे मैं पहले ये सारे स्टेप्स लिख देता हूं, ठीक है, इसको थोड़ा शॉर्ट कर लेता हूं, एक मिनट, इसको थोड़ा इस तरफ कर लेते हैं और इसको बड़ा कर लेते हैं।
ठीक है, यहाँ पे एडिशनल स्टेप ये भी रहेगा, बस इसमें यहाँ आपको सिंस इस वाले एलिमेंट को भी जीरो करना होगा, तो यहाँ पे एक और ऑपरेशन आपको करना पड़ेगा कि आर वन को अब आप रिप्लेस करिएगा R one minus this number, यानी A one two times R two से। ठीक है, फिर जब ये वन हो चुका है, ये जीरो हो चुका है, ये जीरो हो चुका है, ये वन हो चुका है, ये जीरो हो चुका है, ये जीरो हो चुका है, तो बस हमें क्या करना है, इसको वन बनाना है और इन दोनों को जीरो करना है। तो अब पांचवां स्टेप हमारे पास हो जाएगा make A three three is equal to one, और छठा स्टेप हो जाएगा आपको ऑपरेशन करना होगा कि आर वन को आप रिप्लेस करिएगा, ये जो नंबर रहा यहाँ पे उस समय होगा after all these five steps, तो आपके पास A one three sorry R one minus आपको ऑपरेशन करना होगा कि R one minus A one three times R three, और आर टू को आपको रिप्लेस करना होगा R two minus A two three times R three. बस ये छह स्टेप जैसे ही आप करिएगा आपको आपका इनवर्स मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बिना दिमाग लगाए ये छह स्टेप्स कंडक्ट करने हैं। ठीक है, तो आइए इसको हम नेक्स्ट पेज पे कैरी आउट करके दिखाते हैं। तो ये हमारा एक्सप्रेशन था। ठीक है, अब हमें क्या करना है, सबसे पहला स्टेप, फर्स्ट स्टेप, तो फर्स्ट स्टेप तो ऑलरेडी किया हुआ है, ये ऑलरेडी वन है। ठीक है क्या, ये ऑलरेडी वन है, तो मुझे बनाना है इसको जीरो, ये ऑलरेडी जीरो है, तो हमें सिर्फ एक ही यहाँ पे ऑपरेशन करना होगा। ऑपरेशन क्या करना होगा कि are to को रिप्लेस करना होगा R two plus R one से। ठीक है क्या, क्योंकि इसको जीरो बनाना है हमें। तो यहाँ पे आपके पास जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आया वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, वन टू माइनस टू, ये दोनों जोड़ा है हमने तो ये जीरो, ये फाइव, ये माइनस टू, और ये तो वैसे ही जीरो है तो इसको हमने कुछ किया नहीं था। यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे वन। ठीक है, सेम ऑपरेशन हम लोग अपने आइडेंटिटी मैट्रिक्स के साथ भी करेंगे। तो यहाँ पे आपके पास वन जीरो जीरो, ये भी वन हो गया क्योंकि ऐड किया है हमने वन और जीरो, और इस पे कुछ नहीं किया था तो ये जीरो जीरो वन ही रह गया। ठीक है, ये आपका सेकंड स्टेप हो गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको वन बनाना है। तो हम क्या करेंगे, are to में फाइव से डिवाइड करेंगे। तो हम जब ऑपरेशन नेक्स्ट ऑपरेशन करने वाले हैं वो है कि are to को हम रिप्लेस करेंगे R two divided by five से, ठीक है। या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि are to में हम वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, तो one by five into R two. तो ये ऑपरेशन करने वाले हैं हम, तो आइए कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपके पास वन टू माइनस टू, ये हो गया zero one and minus two by five, ये आपका zero minus two and one, ठीक है। सेम ऑपरेशन आपको इधर आर एच एस वाले मैट्रिक्स पे भी करना है, तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो, इसको हमने फाइव से डिवाइड किया था तो one by five, one by five, zero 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 one, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑपरेशन है हमें हमारे पास कि हमें इन दोनों एलिमेंट्स को जीरो बनाना है, ठीक है। तो ऑपरेशन क्या करेंगे हम, आर वन को रिप्लेस करने वाले हैं हम R one minus two into R two से, और आर थ्री को रिप्लेस करने वाले हैं R three plus two into R two से, ठीक है। अब ये ऑपरेशन करके देखिए आपका क्या आता है। तो यहां पे फर्स्ट रो में हमें क्या करना है, आर पहले तो इसमें टू से मल्टीप्लाई करना है और फर्स्ट रो में से माइनस करना है, तो ये तो वन ही रह जाएगा। टू माइनस ऑफ टू ये जीरो आ गया, ठीक है, और minus two and plus of four by five, तो माइनस सिक्स बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। फिर ये सेकेंड रो तो हमने टच किया नहीं था, तो सेकेंड रो तो वैसा ही रह जाएगा। थर्ड रो हमारे पास ये जीरो, ये जीरो, और ये बन जाएगा दिस माइनस ऑफ माइनस, इसमें ऐड किया है ना, तो this plus two into this, तो ये बन जाएगा वन अपॉन फाइव, ठीक है, वन अपॉन फाइव हो गया। सेम ऑपरेशन आपको इधर भी करना है, तो हमने इसमें टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से माइनस किया था, तो one minus two by five, three by five हो जाएगा, zero minus two by five तो माइनस टू बाई फाइव हो जाएगा, एंड ये जीरो ही रहा, ठीक है। ये आपका वैसा ही रहेगा one by five, one by five, zero, और इसमें टू से मल्टीप्लाई करके हमने इसमें ऐड किया था, तो ये two by five, two by five and one, ठीक है, ये रह गया। अब ये ऑपरेशन होने के बाद हमें क्या करना है, इसको वन बनाना है और इन दोनों को जीरो करना है। तो हम सबसे पहला ऑपरेशन करेंगे कि आर थ्री को रिप्लेस कर रहे हैं हम फाइव टाइम्स आर थ्री से, क्योंकि हमें इसको बनाना है वन। तो ऑपरेशन करने के बाद जो हमारा मैट्रिक्स बनेगा वो बन जाएगा आपका one zero minus six by five, then zero one minus two by five, है ना, और ये बन गया जीरो जीरो वन। तो इसमें अगर हमने आर थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई किया है तो उधर भी हमें आर थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आ गया आपका three by five minus two by five and zero, है ना। यहाँ पे आपका आ जाएगा one by five, one by five, zero. इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया है हमने तो टू टू एंड फाइव, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, तो ऑपरेशन हमें साफ-साफ दिख रहा है क्या करना है कि आर वन को रिप्लेस करना है R one plus six by five times R three, R two को रिप्लेस करना है R two plus two by five times R three, ठीक है। जैसे ही ये करेंगे आपका इधर यूनिट मैट्रिक्स बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका one zero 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 one zero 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 one, ठीक है, ये बन गया। ये आपका ए इनवर्स। सेम ऑपरेशन हमें इस पे भी करना है। तो हमें क्या करना है, आर थ्री में सिक्स बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना है। तो ये ट्वेल्व बाई फाइव और प्लस थ्री बाई फाइव, तो फिफ्टीन बाई फाइव ये बन जाएगा थ्री। फिर ये बनेगा twelve by five minus two by five, तो टेन बाई फाइव ये बन गया टू। फिर इसमें आप सिक्स बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये सिक्स बन जाएगा और ये बन जाएगा सिक्स, ठीक है क्या, ऑल राइट। फिर नेक्स्ट आर टू को हमें क्या करना है, इसको टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करना है। तो four by five plus one by five, five by five, ये वन हो जाएगा। Four by five again five by five one हो जाएगा, ये टू बन जाएगा और ये ऐसा ही रह गया टू टू फाइव, ठीक है। तो क्लियरली हमें दिख रहा है दिस विल इम्प्लाई कि ए इनवर्स की जो वैल्यू हो जाएगी वो आपकी बन जाएगी three two six one one two and two two five, ठीक है। So this will be our answer. Although ये कहीं से भी हमारे अभी ना ट्वेल्थ के सिलेबस में है और ना ही हमारे पास अब सब्जेक्टिव एग्जाम बचा है कि हम इस तरीके से Gauss elimination के तरीके से हम इनवर्स निकालें, लेकिन हमें आइडिया होना चाहिए क्योंकि कई बार चीज़ें थोड़ी ज़्यादा इवॉल्व हो जाती हैं तो हमें अलग-अलग मेथड्स यू नो स्ट्राइक कर जाते हैं कई बार एग्जामिनेशन हॉल में, तो नॉलेज होनी चाहिए हमें, लेकिन हम ऐसे एज सच इसको यूज करेंगे नहीं, ठीक है। तो just for the sake of knowledge मैंने आपको बता दिया। हाँ, ये Gauss elimination वाला काम बड़ा आसान हो जाता है अपने लिए, तो Gauss elimination आपको जरूर सीखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनेशन में भी बहुत कम समय में आप सवाल कर सकते हो।
ठीक है। So this is basically the end of our chapter matrix. यहां पे हमने मैट्रिक्स के सारे कॉन्सेप्ट्स को पूरे detail में समझा, बहुत सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू उन कॉन्सेप्ट्स का एप्लीकेशन समझा। तो I hope इस चैप्टर में आपको बहुत सारी चीजें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। अगर फिर भी आपको कहीं कोई डाउट रहता है तो आप वीडियो में कमेंट करके मुझे बताइए कि कौन से सेक्शन में अभी भी आपको परेशानी हो रही है, मैं उसको और detail में समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों अगले चैप्टर में। लेकिन अगले चैप्टर को शुरू करने से पहले एक और वीडियो मैट्रिक्स में हम लोग डाल लेके आएंगे और उसमें हम लोग previous year questions JEE Mains और JEE Advanced में जो पिछले सालों में, इनफैक्ट JEE Advanced का ही अपन ज्यादा करेंगे क्योंकि JEE Mains में तो बहुत सारे क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, तो JEE Advanced में प्रीवियस ईयर में जितने भी मैट्रिक्स से रिलेटेड सवाल आए हुए हैं उसको हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, JEE Mains में आए सवालों को हम लोग पार्ट वाइज थोड़े थोड़े क्वेश्चंस को करके part wise you know videos add करते रहेंगे प्लेलिस्ट में। ठीक है, लेकिन इमीडिएटली इसके बाद आपको JEE Advanced में पूछे हुए सारे सवालों के एक uh, बार डिस्कशन जरूर मिल जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों, see you in the next chapter. और अगला चैप्टर जो हम लोग करेंगे वो इसी से रिलेटेड चैप्टर है, डिटर्मिनेंट्स। तो next chapter will be studying determinants. So see you in the next chapter. तब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, खुश रहिए और कॉन्फिडेंस बना के रखिए। ठीक है, okay, all right, have fun, good bye.